Hello friends, this is HR Vishwakarma from HR Academy Dhanbad. और आज आप बने हैं क्लास सिक्स के NCERT के टॉपिक में आप पढ़ेंगे सरकार के बारे में। सरकार क्या है, और अगर आप देखोगे तो आपने हमेशा सुना होगा कि सरकार शब्द का जिक्र ज़रूर आपने सुना होगा। इस पाठ में यह पढ़ेंगे कि सरकार क्या है, यह हमारे जीवन में कितनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, सरकारें क्या करती है, वे निर्णय कैसे लेती है, अलग-अलग तरह की सरकारें जैसे लोकतांत्रिक सरकार, राजतंत्रीय सरकार के बीच क्या अंतर है। क्या आपने सुना है लोकतांत्रिक सरकार, राजतंत्रीय सरकार ये निर्णय कैसे लेती है? आइए ये सब के बारे में पता करेंगे। जैसे आप देखोगे कुछ यहाँ पर न्यूज के हेडिंग दिख रहे हैं। सरकार से कामगारों के अधिकारों की रक्षा की मांग, बाढ़ पीड़ितों के लिए सरकार की ओर से राहत सामग्री, प्याज की दर में उछाल, सरकार ने प्याज के दाम तय किए, कोयला और बिजली विभागों के पुनर्गठन के पक्ष में है सरकार, सर्वोच्च न्यायालय के लिए पाँच और न्यायाधीश सरकार, सरकार ने पंद्रह हजार से अधिक गांवों को सूखाग्रस्त घोषित किया। तो आप देखोगे तो ये सब क्या थे, ये सब अखबार की सुर्खियाँ थी, ये सब अखबार की सुर्खियाँ थी। इनमें सरकार के जिन कामों की बात की जा रही है उनकी आप यहाँ पर सूची बनाने का काम करेंगे। और क्या सरकार का का काम बहुत ही विस्तृत नहीं है, आपके अनुसार क्या है, कक्षा में इस पर चर्चा करें। और आइए टॉपिक पर हम लोग बने रहने का काम करेंगे। कहा जा रहा हर एक देश को विभिन्न निर्णय लेने एवं काम करने के लिए सरकार की जरूरत होती है। ये निर्णय कई विषयों से संबंधित हो सकते हैं। सड़कें, स्कूल कहाँ बनाए जाए, बहुत ज़्यादा महंगे हो जाने पर किसी चीज़ के दाम कैसे घटाए जाए, बिजली की आपूर्ति को कैसे बढ़ाया जाए। सरकार कई सामाजिक मुद्दों पर भी कार्रवाई करती है। उदाहरण के लिए सरकार गरीबों की मदद करने के लिए कई कार्यक्रम चलाती है। इनके अलावा यह अन्य महत्वपूर्ण काम भी करती है, जैसे डाक एवं रेल सेवाएं चलाना। सरकार का काम देश की सीमाओं की सुरक्षा करना, दूसरे देशों से शांतिपूर्ण संबंध बनाए रखना, उसकी जिम्मेदारी यह सुनिश्चित करना है कि देश के सभी नागरिकों को पर्याप्त भोजन, अच्छी स्वास्थ्य सुविधाएं मिले। आप देखो ना, जैसे अभी चल रहा कोरोना काल चल रहा, कोरोना संकट काल चल रहा है, तो और प्लस ऊपर से चाइना पाकिस्तान के साथ सुनने को मिल रहा कुछ मतभेद, ठीक है। तो क्या इस समय सरकार इस तरह का पूरी तरह का सुविधाएं बनाए है या नहीं? ज़रूरतों को खाना दी जा रही है, पोशाक दिए जा रहे हैं, अनाज दिए जा रहे हैं, यहाँ तक कि दूसरे देशों से अपने भारतीय को सुरक्षा की जा रही है, विपदा से बचाने का काम किए जा रहे हैं, ये सारे कुछ देखने को मिल रहे हैं। कहा जा रहा कि जब प्राकृतिक विपदा घेरती है, जैसे सुनामी, भूकंप, तो मुख्य रूप से सरकार ही पीड़ित लोगों की सहायता करती है। अभी आपने सुना होगा कि अभी हाल ही में बंगाल में साइक्लोन आया, ठीक है, तो क्या वो एक आपदा देखने को मिल रहा, प्राकृतिक विपदा देखने को मिला ये नहीं? अगर कहा कोई, अगर कहीं कोई विवाद होता है या कोई अपराध करता है या लोग न्याय, तो लोग कहाँ जाते हैं? तो लोग कहाँ जाते हैं? न्यायालय जाते हैं। न्यायालय भी सरकार का ही एक अंग है। शायद आपको यह जानकर आश्चर्य हो रहा होगा कि सरकार इतना सब कुछ कैसे कर पाती है और सरकार के लिए इन कामों को करना क्यों ज़रूरी है। जब लोग इकट्ठे रहते हैं, काम करते हैं, तो कुछ हद तक एक व्यवस्था की ज़रूरत होती है जिससे आवश्यक निर्णय लिए जा सके। कुछ नियमों की ज़रूरत होती है जो सब पर लागू हो। उदाहरण के लिए संसाधनों के नियंत्रण, आदेश की सीमा की सुरक्षा की ज़रूरत होती है ताकि लोग सुरक्षित महसूस कर सकें। लोगों के लिए सरकार कई तरह के काम करती है। वह नियम बनाती है, निर्णय लेती है, नियम बनाती है, निर्णय लेती है और अपनी सीमा में रहने वाले लोगों पर उन्हें लागू करती है। आप देखोगे यहाँ पर दिख रहा है कुछ उदाहरण है जो सरकार के अंग हैं, सर्वोच्च न्यायालय, भारत पेट्रोलियम, भारतीय रेल, ये सब देखने को मिल रहे हैं। अब आइए सरकार के स्तर पर फोकस करेंगे। सरकार के स्तर कहा जा रहा है, सरकार के स्तर। अब आपको पता है कि सरकार कितनी सारी अलग-अलग चीज़ों के लिए जिम्मेदार है, तो क्या आप सोच सकते हैं कि सरकार ये सारे इंतजाम कैसे करती होंगी? दरअसल सरकार अलग-अलग स्तरों पर काम करती है, स्थानीय स्तर पर, राज्य के स्तर पर, राष्ट्रीय स्तर पर। स्थानीय स्तर का मतलब क्या होता है? स्थानीय स्तर का मतलब अपने गांव, शहर, मोहल्ले से है। तो याद रखेंगे आप, अभी हमने सरकार के स्तर पर चर्चा किया कि ये किन किन स्तरों पर वर्क करती है। तो आपने देखा स्थानीय स्तर, राज्य स्तर, राष्ट्रीय स्तर। और स्थानीय स्तर में क्या देखा तो अपने गांव, शहर, मोहल्ला से देखने को मिलते हैं। लेकिन अगर मैं राज्य स्तर की अगर बात करूं तो राज्य स्तर का मतलब पूरे राज्य को ध्यान में रखेंगे। जैसे हरियाणा या असम या झारखंड की सरकार पूरे राज्य में काम करती है। राष्ट्रीय स्तर पर अगर फोकस करने का काम किया जाए तो सरकार का संबंध पूरे देश से होता है। तो याद रखिए, स्थानीय बोले तो गांव, शहर, मोहल्ला, राज्य बोले तो पूरे राज्य, राष्ट्रीय बोले तो पूरे देश से। इस किताब में आप आगे चलकर पढ़ेंगे कि स्थानीय सरकार कैसे काम करते हैं और आगे की कक्षाओं में राज्य एवं राष्ट्रीय स्तर पर सरकार के कामों के बारे में जानेंगे। आप देखोगे ये पिक्चर इंडिया का दिख रहा है, ये लेटेस्ट है नहीं। अगर लेटेस्ट की अगर बात करेंगे तो ये जो मैंने लाइन ड्रॉ किया है, इसका ये पार्ट लद्दाख का है, ये पार्ट लद्दाख का है और ये पार्ट इधर क्या है, जम्मू कश्मीर का देखने को मिलते हैं। अब क्या है कि यहाँ कुछ प्रशासनिक प्रभाग देखने को मिल रहा है, ठीक है। यहाँ पर आसपास कई सारे देश देखने को मिल रहे हैं और कुछ यहाँ लेटेस्ट डेटा भी देखने को मिल रहा है कि आंध्र प्रदेश राज्य के पुनर्गठन के बाद 2 जून 2014 को तेलंगाना भारत का 29वां राज्य बना। और भी बहुत सारे समय समय पर आप लोगों को कई सारी बातें बताने का काम किए जाते हैं। अब आपने देखा सरकार के स्तर पर तो आपने फोकस कर लिया, लेकिन अब हमारा फोकस होगा सरकार एवं कानून। सरकार कानून बनाती है और देश में रहने वाले सभी लोगों को वे कानून मानने होते हैं। अभी कोरोना संकट काल की अगर बात करेंगे तो बताइए कि क्या यहाँ पर कानून अगर ऐसा देखा जाए तो कभी भी कहीं भी लोग आ जा सकते हैं, घूम सकते हैं, लेकिन कोरोना संकट काल में सबके हित को देखते हुए उस पर पाबंदी लगा दी गई, कानून बना दी गई कि कोई इधर से उधर नहीं जा सकते हैं, बिना मतलब का नहीं घूम सकते हैं, एक राज्य से दूसरे राज्य के लिए परमिशन लेनी होती है। तो क्या इस तरह का, तो क्या अब आप बोलेंगे कि ये तो हम लोगों के अधिकार पर रोक लगाया जा रहा है, लेकिन नहीं, कोरोना संकट काल को देखते हुए अगर वो कानून लोगों की सुरक्षा के लिए है, उनके हित के लिए है, राष्ट्र हित के लिए है, तो वो हमें मान्य करने होंगे। केवल यही वह तरीका है जिससे सरकार काम कर सकता है। सरकार के पास जैसे कानून बनाने की ताकत होती है, वैसे ही वह ताकत भी होती है कि लोगों को कानून मानने के लिए बाध्य करे। उदाहरण के लिए एक कानून है कि गाड़ी चलाने वाले के पास लाइसेंस होना चाहिए। अगर कोई लाइसेंस के बिना गाड़ी चलाते हुए पकड़ा जाए तो उसे जेल की सज़ा काटनी पड़ती है, जुर्माना भरना पड़ता है। बोले है या नहीं? सरकार जो कार्रवाई कर सकती है उसके अलावा अगर लोगों को लगे कि किसी कानून का ढंग से पालन नहीं हो रहा है तो वे भी कुछ कदम उठा सकते हैं। उदाहरण के लिए अगर किसी व्यक्ति को यह लगे कि उसको उसके धर्म या जाति के कारण किसी नौकरी में नहीं लिया गया तो वह न्यायालय जा सकते हैं और यह दावा कर सकते हैं कि कानून का पालन नहीं हो रहा है। तब न्यायालय आदेश देगा कि क्या कदम उठाने की ज़रूरत है। तो अभी आप देखो किस पर चर्चा किया, सरकार एवं कानून पर फोकस करने का काम किया। तो अब क्या है, सरकार के प्रकार पर हम लोग फोकस करेंगे। सरकार को निर्णय लेने और कानूनों का पालन करवाने यानी उन्हें बाध्य बनाने की शक्ति कौन देता है? इस प्रश्न का उत्तर इस बात पर निर्भर करता है कि उस देश में कैसी सरकार है। लोकतंत्र में तो लोग ही सरकार को यह शक्ति देते हैं। लोग ऐसा चुनाव के माध्यम से करते हैं। वे अपनी पसंद के नेता को वोट देकर चुनते हैं। एक बार चुन लिए जाने के बाद यही लोग सरकार यही लोग सरकार बनाते हैं। तो लोकतंत्र में क्या देखने को मिला, लोग ही सरकार, लोग ही सरकार की शक्ति होती है, उसके माध्यम से वो चुने जाते हैं। लोकतंत्र में सरकार को अपने निर्णय एवं उठाए गए कदमों का आधार बताना होता है और सफाई देनी होती है। एक दूसरी तरह की सरकार होती है जिसे राजतंत्रीय सरकार कहते हैं। ठीक है, तो अभी आप पढ़ क्या रहे हैं, अभी आप पढ़ रहे हैं क्या, आपका हेडिंग था सरकार के प्रकार। तो एक आपने देखा लोकतंत्रीय सरकार और अब आप देख रहे हैं राजतंत्रीय सरकार। तो इसमें क्या बोला जा रहा है, इसमें राजा या रानी के पास निर्णय लेने और सरकार चलाने की शक्ति होती है, जो कि अभी आपने देखा लोकतंत्रीय पर अगर फोकस करेंगे तो यहाँ पर क्या हो गया कि लोग ही सरकार की शक्ति होती है, लोगों के माध्यम से ही उनका चुनाव होता है, अपनी पसंद के नेता को वोट देकर वो चुनने का काम करते हैं। लेकिन राजतंत्रीय में ये सारे नहीं होते हैं, राजा या रानी के पास निर्णय होते हैं सरकार चलाने के लिए शक्ति होती है। राजा के पास सलाहकारों का एक छोटा सा समूह होता है जिससे वह विभिन्न मुद्दों पर चर्चा कर सकता है। अंतिम निर्णय निर्णय लेने का शक्ति किसके पास? राजा के पास होता है। लोकतंत्र के समान राजतंत्र में राजा या रानी को अपने निर्णय के आधार नहीं बताने पड़ते हैं। ध्यान दीजिए, फिर से बात पर फोकस कीजिए। लोकतंत्र के समान, तो लोकतंत्र में क्या होता है, लोगों को मतलब जो राजा होता है उनको बताना पड़ता आधार, लेकिन राजतंत्र में क्या होता है, राजा रानी को अपने निर्णय के आधार नहीं बताने पड़ते हैं, उन्हें कोई भी सफाई देनी नहीं पड़ती है। लोकतांत्रिक सरकार, भारत एक लोकतंत्र है। इस लोकतांत्रिक व्यवस्था को पाने के लिए हमने लंबी लड़ाई लड़ी है। संसार में और भी कई देश हैं जहां लोगों ने लोकतंत्र पाने के लिए संघर्ष किए। ऊपर बताया जा चुका है कि लोगों के पास अपने नेता को चुनने की शक्ति होती है, इसलिए एक अर्थ में लोकतंत्र लोगों का ही शासन होता है। लोकतंत्र में मूलभूत विचार यह है कि लोग नियमों का बनाने में भागीदारी बनकर खुद ही शासन करें। लोकतंत्र में क्या हो गया, खुद भागीदारी करें। आज के समय में लोकतांत्रिक सरकार को प्रायः प्रतिनिधि लोकतंत्र कहते हैं। तो याद रखेंगे, लोकतांत्रिक सरकार को और क्या नाम दिया गया, प्रतिनिधि लोकतंत्र। प्रतिनिधि लोकतंत्र। प्रतिनिधि लोकतंत्र में लोग सीधे भाग नहीं लेते। बात समझिए क्या कहना चाहिए। अब लोकतंत्र को अगर प्रतिनिधि लोकतंत्र कहा गया तो क्यों कहा गया, क्या रीजन है? तो इस कहा जा रहा है कि प्रतिनिधि लोकतंत्र में लोग सीधे भाग नहीं लेते, बल्कि चुनाव की प्रक्रिया के द्वारा अपने प्रतिनिधि को चुनते हैं। बात समझ में आ रही क्या कहना चाह रहे हैं? ये प्रतिनिधि मिलकर, आप देख रहे हो कि यहाँ पर किस तरह से एक वृद्ध व्यक्ति वोट देने का काम कर रहे हैं, और इसके लिए मतदान के समय, ये मत, ये मतदान के समय मतदाता की उंगली पर आप देखोगे किस तरह से स्याही से निशान लगाया जाता है ताकि वह केवल एक वोट दे सके। ये चीज़ देखने को मिलती है। अब क्या है कि सारी जनता के लिए निर्णय लेते हैं। आजकल कोई भी सरकार अपने आप को तब तक लोकतांत्रिक नहीं कर सकते जब तक वह देश के सभी वयस्क नागरिकों को वोट देने का अधिकार ना दे।
लेकिन हमेशा ऐसा नहीं था। क्या आप विश्वास कर सकते हैं कि एक समय ऐसा था जब लोकतांत्रिक सरकारें औरतों और गरीबों को चुनाव में भाग नहीं लेने देते थे। अपने शुरुआती दौर में सरकारें केवल उन्हीं पुरुषों को वोट देने देते थे जो पढ़े लिखे थे और जिनके पास अपनी संपत्ति होती थी। इसका मतलब था कि औरतों, गरीबों, अशिक्षितों को वोट देने का अधिकार नहीं था। ऐसी स्थिति में देश उन्हीं नियमों के सहारे चलाते थे। आजकल कोई भी सरकार अपने आप को तब तक लोकतांत्रिक नहीं कह सकती जब तक वह देश के सभी वयस्क नागरिकों को वोट देने का अधिकार ना दे। लेकिन हमेशा ऐसा नहीं था। अभी तो आपको हमने बता ही दिया, इन सब बातों पर तो चर्चा किया है। कहा जा रहा कि भारत में आज़ादी से पहले बहुत ही कम लोगों को वोट देने का अधिकार था, इसलिए जनता ने संगठित होकर इस अधिकार की मांग की। गांधी जी समेत कई नेताओं ने इस अन्यायपूर्ण व्यवहार का विरोध किया। उन्होंने भी जोर जोर से यह मांग उठाई और 1931 में, याद रखेंगे ये V V V V V V I point, 1931 में एक न्यूज़पेपर चला करता था यंग इंडिया। इसमें लिखते हुए गांधी जी ने कहा कि मैं यह विचार सहन नहीं कर सकता कि जिस आदमी के पास संपत्ति है वह वोट दे सकता है, लेकिन वह आदमी जिसके पास चरित्र पर संपत्ति या शिक्षा नहीं, वह वोट नहीं दे सकता है। जो दिन भर अपना पसीना बहाकर ईमानदारी से काम करता है वो वोट नहीं दे सकता, क्योंकि उसने गरीब आदमी होने का गुनाह किया है। ये देखने को मिलती है। अच्छा, अब जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो दाहिने साइड, राइट साइड यहाँ पर दिख रहा है कि वोट्स फॉर वुमेन, है ना, वोट्स फॉर वुमेन इस तरह से देखने को मिल रहा है। कहा जा रहा संसार में कहीं भी सरकारों ने स्वेच्छा से अपनी शक्ति लोगों के साथ नहीं बांटी है। पूरे यूरोप और अमेरिका में महिलाओं और गरीबों को सरकार के कार्यों में भागीदारी के लिए संघर्ष करना पड़ा। महिलाओं द्वारा मताधिकार के लिए किए गए संघर्ष ने प्रथम विश्व युद्ध के दौरान और मजबूती पकड़ी। इस आंदोलन को महिला मताधिकार, तो ध्यान दीजिए फिर से क्या बोला जा रहा है, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान क्या हो गया, महिलाओं द्वारा मताधिकार के लिए किए गए संघर्ष ने मजबूती पकड़ी। इस आंदोलन को महिला मताधिकार आंदोलन कहते हैं।
और अंग्रेजी में इसे सफरेज मूवमेंट कहते हैं। सफरेज मूवमेंट, सफरेज मूवमेंट समझ में आ रहा है, महिला मताधिकार आंदोलन, ठीक है। अच्छा, सफरेज का मतलब क्या होता है, ध्यान से देखिए, तो वोट देने का अधिकार युद्ध के दौरान। तो सफरेज का मतलब क्या होता है, वोट देने का अधिकार। युद्ध के दौरान बहुत से पुरुष लड़ाई में थे, इसलिए महिलाओं को उन कामों को करने के लिए बुलाया गया जो पहले पुरुषों के काम माने जाते थे। जब महिलाओं ने विभिन्न प्रकार के काम और उनकी व्यवस्था करना शुरू कर दिया किया तो लोगों को यह देखकर बड़ा आश्चर्य हुआ कि उन्होंने महिलाओं और उनकी क्षमताओं के बारे में क्यों इतनी गलती रूढ़िबद्ध धारणाएं बना रखी थी कि महिलाएं ये काम नहीं कर सकती। इस तरह महिलाओं को निर्णय लेने के समान रूप से योग्य माना जाने लगा। महिला मताधिकार आंदोलन के साथियों ने सभी महिलाओं के लिए वोट देने के अधिकार की मांग की, उनकी आवाज़ सुनी जाए। इसके लिए उन्होंने जगह-जगह पर अपने आप को लोहे की जंजीरों से बांधकर प्रदर्शन किया। उनमें से कई क्रांतिकारी महिलाएं जेल गई, भूख हड़ताल पर बैठी। अमेरिका में औरतों को वोट देने का अधिकार 1920 में मिला। तो याद रखेंगे इस पॉइंट को कि औरतों को वोट देने का अधिकार अमेरिका में कब मिला, 1920 में, ठीक है। अच्छा, अब क्या है, तो फर्स्ट वर्ल्ड वार के अंतर्गत, ठीक है, दौरान जबकि इंग्लैंड की औरतों को यह अधिकार कुछ सालों बाद मतलब 1928 में मिला, ठीक है। ये सब देखने को मिलती है। अब कुछ आगे बढ़े उसके पहले कुछ क्वेश्चन पर हम लोग फोकस करने का काम करेंगे। जैसे यहाँ पर क्वेश्चन है, ध्यान देंगे, लोकतंत्र में लोगों की, लोकतंत्र में लोगों की भागीदारी उन निर्णयों को लेने में महत्वपूर्ण है जो उनको प्रभावित करते हैं। क्या आप इससे सहमत हैं? अपने जवाब के दो कारण बताएं। आपके यहाँ जिस प्रकार की शासन व्यवस्था है उसके स्थान पर आप कैसी शासन व्यवस्था चाहेंगे और क्यों? या जो आपकी शासन व्यवस्था है क्या आपसे आप उससे खुश हैं, सहमत हैं? नीचे दिए गए कथनों में जो गलतियां हैं उन्हें सुधार कर लिखिए। लिखिए, देखिए यहाँ तीन कथन दिख रहा है। पहला दिख रहा है, राजतंत्र में देश के नागरिकों को अपनी पसंद का नेता चुनने की छूट होती है। गलत है भैया, ऐसा नहीं है। आपने देखा पर ये क्या था, लोकतंत्र में एक राजा के पास देश पर शासन करने की संपूर्ण ताकत होती है। नहीं, लोकतंत्र में तो संपूर्ण ताकत लोगों के पास होती है।
राजतंत्र में नागरिकों को अपनी पसंद नेता चुनने की छूट नहीं होती है। राजतंत्र में राजा या रानी द्वारा लिए गए निर्णयों पर लोग प्रश्न उठा सकते हैं? नहीं, नहीं उठा सकते हैं। इसका मतलब कि इस तरह का कई सवालों पर हमने फोकस किया और आप शेयर सब्सक्राइब के साथ क्लास में बने।